दोस्तों नमस्कार। आज का ये वीडियो लेके आ रहे हैं एक आम पशुपालक की बहुत ही खास मुर्रा नस्ल की भैंस का। और आम पशुपालक देखिए हरियाणा से, हरियाणा में कितनी ज़्यादा संख्या में भैंसे रखते हैं आम घरों में। बाकी चार चार पाँच पाँच छः छः पशुधन बहुत कम घरों में रह गए, एक एक दो दो पे लगभग आ गए। लेकिन पशुधन देखिए सारे के सारे बहुत ही बढ़िया साफ सुथरे हैं। ये देखिए पीछे कटड़ी बहुत ही खूबसूरत। तो जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं वो सारे के सारे भाई भाइयों को मैं बताना चाहूंगा ये वीडियो लेके आ रहे हैं हांसी के बिल्कुल साथ लगते गांव देपल गांव से। देपल जो गांव है ये उमरा सुल्तानपुर की साइड पड़ता है हांसी से। तो जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं आपको पता ही है उमरा सुल्तानपुर देपल ये ऐसे गांव है जहां पे मुर्रा की बहुत शानदार पशुधन हमें रूटीन में जो है वो देखने को मिलता रहता है। और ये देखिए हरियाणा, जैसा कि आप बार बार कहते हैं कि मुर्रा की खान है भाई, जोटियां देखिए कितनी खूबसूरत खूबसूरत आप देख पा रहे हो पीछे भी, और बहुत ही शानदार मुर्रा के नगीने खड़े हैं भाई के पास। पूछेंगे, बात करेंगे सारी भैंसों के बारे में। ये भैंस जो है काफ़ी अच्छी ब्लड लाइन की है और कुछ बेचने का भी इसका विचार है भैंस का। तो जो भी साथी वीडियो देख रहे हैं सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पेज को फॉलो कर लें। आइए मिलवाते हैं इनके मालिक से। और भाई साहब राम राम।
राम राम।
आपका नाम क्या है जी? पहले तो नाम बताओ।
सुनील।
सुनील भाई साहब, आपके पिताजी का नाम?
छाजू राम।
छाजू राम। तो ये गांव से बिल्कुल बाहर की साइड अपनी डाणी है, खेतों में ही लगभग बना रखी है, तो गांव में मिलती।
हाँ। हाँ।
तो भाई साहब ये जो जोटी है कौन सी बार बच्चा दिया है?
ये तीसरी बार।
तीसरी बार। तो पिछले साल भी अपने पास थी?
हाँ।
उससे पिछले भी?
शुरू से।
अच्छा, ब्याई भी अपने घर ही थी इसकी माँ है?
हाँ। हाँ।
तो इसकी माँ कितने दूध वाली थी?
इसकी माँ पच्चीस किलो।
पच्चीस किलो की।
हाँ।
तो इसने कितना दूध दिया पहले ब्यांत में?
इसने पंद्रह सोलह।
पहले ब्यांत में।
हाँ।
दूसरा में?
दूसरा में बीस इक्कीस।
बीस इक्कीस। तो इस बार क्या उम्मीद करते हो, कितने दिन की ब्याई होगी?
ये आज ब्याई है।
आज ये ब्याई है।
हाँ, रात को।
तो कि, कितनी के खाली खुली करी है या बताओ?
छह सात किलो खींच निकाल दिया और ये कटड़ुआ छका दिया।
अच्छा, तो क्या उम्मीद करते हो कितना दूध दे देगी?
चौबीस पच्चीस।
चौबीस पच्चीस दे देगी?
हाँ।
ठीक है, खोल के चलाओ एक बार। ये देखो जी, चौबीस पच्चीस किलो दूध दे देगी। नीचे कटड़ी है, बिल्कुल छोटे सींग की जोटी और बहुत बढ़िया। अडर का जो लंबाई और जो चौड़ापन है वो काफी बड़ा है। देखिए बिल्कुल नाभि से लेके बिल्कुल पीछे तक जो है वो अडर है। छह सात किलो खीस निकल गया। कटड़ी को भी दूध पिला दिया। ये देखिए कटड़ी भी बहुत अच्छी कटड़ी आई है। कौन से जोटे की है जी कटड़ी, कुछ पता है? चलाना भाई साहब इधर।
अपने गांव की।
गांव का पंचायती बुल है कोई? पंचायती बुल की है भाई, ये देखो। और ये जोटी भी भाई साहब बता रहे थे कि कोई गांव का ही पंचायती बुल की थी। ये देखिए बहुत ही तगड़ी, जैसे चार पाई डाल लो ऊपर है, इतनी चौड़ी पीठ है जोटी की। ये देखिए बहुत ही बढ़िया, नीचे की ऊपर की सारी जो है वो बहुत स्पेशल है। बिल्कुल छोटा सींग और बहुत ही बढ़िया। ये देखिए कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो में चल रहे हैं। इसकी जो पिछले ब्यात की आ, दो बच्चे दे चुकी है अपने पास ये।
हाँ दो।
तो भाई साहब ये जो आ, कौन?
ये शुरू का ब्यात की।
ये पहले ब्यात की कटड़ी है तो दूसरे ब्यात की कटड़ी कटड़ा था वो बेच दिया है।
हाँ। दूसरे ब्यात का कटड़ा था। हाँ।
ठीक है तो ये देखो भाई थनों का गैप देख लो आप अडर की लंबाई देख लो कितनी है आगे से लेके बिल्कुल पीछे तक ये देखिए। छह सात किलो खीस भी निकल चुका है और जो है बच्चे को भी दूध पिला दिया कटड़ी भी बहुत अच्छी आई है। तो इसका कटड़ा फिर बेच दिया आपने।
हाँ।
तो ये और भैंसे कैसी कैसी हैं इनके बारे में भी बताओ जो साइड में खड़ी हैं।
ये सारी घर का ही खाना है बिल्कुल।
घर का है।
हाँ।
ये कटड़ी कौन से जोटे की है कौन सी भैंस की है ये साथ वाली?
ये ये भी इसे का बेबे की है।
अच्छा इसकी बहन की बेटी है।
हाँ।
ठीक है। वो कितने दूध वाली थी?
वो भी इतना ही दूध के ये बिल्कुल दूध का खाना इसलिए घर पर रह रहे हैं।
अच्छा बीस बीस किलो सारी दे देती है।
हाँ।
ठीक है। तो इसका कोई रेट राट नहीं बताया आपने कितने की बेचनी है?
रेट तो मौका पे बतावेंगे।
मौका पे। दूध तैयार करके बताओगे या आज भी बेच दोगे?
हाँ। आज भी बेच देंगे दूध भी तैयार कर देंगे।
हाँ तो ठीक है। तो फिर कोई अपना कॉन्टैक्ट नंबर बताओ।
अठानवे एक सौ अट्ठाईस चौहत्तर नौ सौ अठानवे।
अठानवे एक सौ अट्ठाईस चौहत्तर नौ सौ अठानवे।
हाँ।
ठीक है। अठानवे एक सौ अट्ठाईस चौहत्तर नौ सौ अठानवे इस नंबर पे आप फ़ोन करके देखिए जी, जोटी ले सकते हैं। और कैसा लगा वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। मैं फिर कहूँगा, बहुत तकड़ी जोटी।
हाँ बिल्कुल कटड़ी मुर्रा नस्ल की है भाई।
बिल्कुल मैं दिखा चुका जी, कटड़ी तो बहुत बढ़िया आई है। ये देखो भाई, एक भैंस खरीदोगे, दो बच्चे, दो भैंस लेके जाओगे, ये भी तैयार हो जाएगी थोड़े दिनों में। अच्छा दूध पिलाओगे तो। तो ठीक है दोस्तों, कैसा लगा वीडियो? देपल गाँव से ये वीडियो लेके आए, कमेंट्स करके सारे भाई ज़रूर बताना। जो भी साथी जुड़े हुए हैं, सबका दिल से बड़ा बड़ा धन्यवाद। और पशुधन देखिए, मैं फिर कहूँगा हरियाणा, मुर्रा में एक नंबर पे। इसी कारण से ये देखिए, एक बच्चा और इधर देखिए कितनी बढ़िया तैयारी में है। शायद कटड़ी है कि कटड़ा? कटड़ा है ये देखिए। अगर ये भी कटड़ी होती, कटड़े को भी अच्छी केयर हो रही है अच्छा दूध पिलाया जा रहा है। तो ये देखो भाई, बहुत ही बढ़िया पशुधन, एक आम पशुपालक की बहुत ही खास भैंसे हैं तो आप इनसे संपर्क करके बात कर सकते हैं। राम राम सभी को।